सुप्रभात बच्चों, आज हम पढ़ेंगे संस्कृत में पंचम पाठ वचन ज्ञानम। सबसे पहले पढ़ते हैं शब्द अर्थ। बालकः एक बालक, बालको दो बालक, बालकः बहुत से बालक, गजः एक हाथी, गजो गजो दो हाथी, गजः बहुत से हाथी, बालिका एक लड़की, बालिके दो लड़कियाँ, बालिका बहुत सी लड़कियाँ, मच्छिका एक मक्खी, मच्छिके दो मक्खियाँ, मच्छिका बहुत सी मक्खियाँ, कंदुकम एक गेंद, कंदुके दो गेंदें, कंदुकानी बहुत सी गेंदें, पुष्पम एक फूल, पुष्पे दो फूल और पुष्पाणि बहुत से फूल। तो ये थे पाठ के शब्द अर्थ। अब हम पढ़ेंगे पाठ को आगे। वचन ज्ञानम। जो शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान अर्थात संज्ञा शब्दों की संख्या का ज्ञान कराते हैं, वचनम कहलाते हैं। जो शब्द, ऐसे शब्द जो किसी व्यक्ति यानी कि किसी का नाम, कोई व्यक्ति है, वस्तु है, कोई चीज़ है, कोई जगह है, स्थान अर्थात संज्ञा शब्दों की संख्या का ज्ञान कराता है। संज्ञा शब्द किसे बोलते हैं? वस्तुओं, जगह और व्यक्तियों के जो नाम होते हैं उनको हम संज्ञा शब्द कहते हैं। तो उन सं, उन शब्दों की संख्या कितनी है, जब उसका ज्ञान कराते हैं तो उन्हें हम क्या कहते हैं? वचनम। हिंदी तथा अंग्रेजी भाषा में केवल दो वचन हैं, एक वचन तथा बहुवचन, सिंगुलर प्लूरल। संस्कृत भाषा में तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन तथा बहुवचन। संस्कृत भाषा में कितने वचन होते हैं? तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन तथा बहुवचन। एक वचनम से किसी व्यक्ति, वस्तु अथवा संज्ञा शब्द के संख्या में एक होने का ज्ञान होता है, जैसे बालकः, बालिकः, कंदुकम आदि। एक वचनम में क्या होता है? कोई व्यक्ति है, वस्तु है या कोई भी संज्ञा शब्द है, वो संख्या में क्या होगा, गिनती में क्या होगा, एक होगा। वहाँ पर एक होने का जब हमें ज्ञान होता है तो वहाँ पर क्या होता है, एक वचनम। तो बालकः बालका यानी कि एक बालक, बालिका यानी कि एक लड़की और कंदुकम यानी कि एक गेंद। कंदुकम किसे कहते हैं? गेंद को। तो गेंद क्या है? एक है। संख्या में क्या है? एक। तो यहाँ पर क्या हो गया? एक वचनम। अब है द्विवचनम। द्विवचनम में क्या होगा? द्विवचनम से किसी व्यक्ति, वस्तु अथवा संज्ञा शब्द के संख्या में दो होने का ज्ञान होता है। एक वचन एक वचन में संख्या में एक होने का ज्ञान होता है, द्विवचनम में संख्या में दो होने का ज्ञान होता है। कोई कोई व्यक्ति है, कोई वस्तु है, कोई चीज़ है या कोई संज्ञा शब्द है तो वो संख्या में कितने होंगे? दो होंगे। तो वहाँ पर क्या हो गया? द्विवचनम होगा। जैसे बालको, बालिके, कंदुके। अब यहाँ पे क्या था? बालकः। तो एक था बालको, जब आया तो यहाँ पे क्या होगा? दो बालक होंगे। अब यहाँ ऊपर क्या था? एक वचनम में बालिका था और अब नीचे द्विवचनम में क्या है? बालिके। तो यहाँ पे बालिके का अर्थ हुआ दो लड़कियाँ। अब यहाँ पर देखिए एक वचनम में क्या था? कंदुकम। और द्विवचनम में क्या है? कंदुके, यानी कि दो गेंदें। अब बहुवचनम से किसी व्यक्ति, वस्तु अथवा संज्ञा शब्द के संख्या में दो से अधिक होने का ज्ञान होता है। एक वचनम में संख्या में एक होने का ज्ञान, द्विवचनम में संख्या में दो होने का ज्ञान और बहुवचनम में क्या हो जाएगा? बहुवचनम में किसी व्यक्ति, वस्तु अथवा संज्ञा शब्द के संख्या में दो से अधिक होने का जब ज्ञान होता है तो वहाँ पर क्या हो जाता है? बहुवचन हो, बहुवचनम हो जाता है। जैसे बालकः, बालिकः, कंदुकानि। तो बालकः का क्या अर्थ हुआ? बहुत से बालक, बालिकः यानी कि बहुत सी लड़कियाँ, कंदुकानि बहुत सी गेंदे। संस्कृत में संज्ञा शब्द के तीनों वचनों के रूप प्राय अलग अलग होते हैं। कैसे देखिए यहाँ पे एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। पुल्लिंग शब्द है ये। एक वचनम में क्या आ जाएगा? बालकः। द्विवचनम में बालको और बहुवचनम में बालकः। तो बालकः एक बालक, बालको दो बालक, बालकः बहुत से बालक। अब है गजः, गजो, गजः। गजः एक हाथी, गजो दो हाथी, गजः बहुत से हाथी। कौन सा शब्द है ये? पुल्लिंग शब्द है। अब है स्त्रीलिंग शब्द में बालिका, बालिके, बालिकाः। बालिका एक लड़की, बालिके दो लड़कियाँ, बालिका बहुत सी लड़कियाँ। अब है मच्छिका, मच्छिके, मच्छिका। मच्छिका एक मक्खी, मच्छिके दो मक्खियाँ, मच्छिका बहुत से मक्खियाँ। नपुंसकलिंग का शब्द है कंदुकम। कंदुकम, कंदुके, कंदुकानि।
कंदुकम एक गेंद, कंदुके दो गेंदे, कंदुकानी बहुत से गेंदे। तो अब आपको समझ में आया एक वचन, द्विवचन और बहुवचन क्या होते हैं। अब यहाँ पर आगे देखिए, पुष्पम एक वचन और पुष्पम का अर्थ एक फूल। पुष्पम पुष्पे पुष्पाणि, पुष्पम एक फूल, पुष्पे दो फूल, पुष्पाणि बहुत से फूल। तो बच्चों ये आपका पंचम पाठ पूरा हुआ। अगली बार मैं आपको इसका अभ्यास कार्य करवाऊंगी।